हेलो फ्रेंड्स, तो हम लोग देख रहे हैं अपना विज़न का टेस्ट फोर नंबर का लगा रहे थे। क्वेश्चन फोर्टी हमने कर लिए थे, अब आगे के करेंगे फोर्टी वन। तो एक सजेशन है कि देखिए, अगर आप जब क्वेश्चंस लगा रहे हैं तो अगर आपको बिल्कुल भी नहीं आ रहा है, कुछ भी नहीं आ रहा है, तो आप तो भी आप आंसर दीजिए, थोड़ा आ रहा है तो भी आंसर दीजिए, आ रहा है तो दीजिए ही, क्योंकि अभी हम एग्ज़ाम नहीं कर रहे हैं ना, एग्ज़ाम में ये नहीं करना है, अभी तो हम टेस्ट लगा रहे हैं। तो आप ज़्यादा से ज़्यादा कोशिश करिए कि क्वेश्चन को कई डायमेंशन से सोच के, चाहे आपको नहीं भी आ रहा है तो भले ही तुक्का <laughs> लगाएं, लेकिन आप आंसर ज़रूर दें, क्योंकि इससे क्या होगा कि धीरे धीरे आपकी आंसर एनालिसिस पावर धीरे धीरे बढ़ेगी। ठीक है, तो ऐसा ना करें अगर आपको बिल्कुल भी नहीं आ रहा है तो भी कुछ ना कुछ सोच के आंसर ज़रूर दें और थोड़ा सा मन में एनालिसिस करके आंसर दें आपको जो भी लग रहा है। तो आंसर हम ज़रूर करेंगे। अब देखते हैं अपना क्वेश्चन फोर्टी वन। स्वनिधि से समृद्धि कार्यक्रम के संदर्भ में निम्नलिखित कथनों पर विचार कीजिए। एक ही सूक्ष्म लघु और मध्यम उद्यम मंत्रालय के तहत प्रारंभ एक केंद्रीय कार्यक्रम है। दूसरा, इसका उद्देश्य दैनिक वेतनभोगी कर्मचारियों को सामाजिक सुरक्षा प्रदान करना है। तीसरा, भारतीय गुणवत्ता परिषद इस कार्यक्रम का कार्यान्वयन भागीदार है। तो इनमें से कौन सा ऐसे सही है? केवल एक दो, केवल तीन, केवल दो या केवल दो तीन। तो फोर्टी वन का हमारा बी सही है। देखिए, हालिया संदर्भ केंद्र सरकार ने चौदह राज्यों संघ शासित प्रदेशों के एक सौ छब्बीस शहरों में स्वनिधि से समृद्धि योजना का शुभारंभ शुभारंभ किया है। क्या है स्वनिधि से समृद्धि के बारे में? स्वनिधि से समृद्धि पीएम स्वनिधि की एक अतिरिक्त योजना है। जो पीएम स्वनिधि योजना है उसकी एक अतिरिक्त योजना है। इसे आवासन और शहरी कार्य मंत्रालय के तहत शुरू किया गया। तो किसने इसे शुरू किया है? शहरी, इसे आवासन और शहरी कार्य मंत्रालय, ये याद रखिए। कार्यान्वयन भागीदार भारतीय गुणवत्ता परिषद जो है क्वालिटी काउंसिल ऑफ इंडिया, इस ठीक है, वो इसका कार्यान्वयन भागीदार है। इस कार्यक्रम के पहले चरण में 125 शहरों को कवर किया गया था, इस जिसमें लगभग 35 लाख रेहड़ी पटरी वाले और उनके परिवार शामिल हैं। ठीक है, तो इसमें क्या है, जो रेहड़ी पटरी वाले हैं वो लोग शामिल हैं। इसका उद्देश्य रे, रेहड़ी पटरी वालों के समग्र विकास और सामाजिक आर्थिक उत्थान के लिए सामाजिक सुरक्षा प्रदान करना। तो जो देखिए रे, रेहड़ी पटरी पे काम करते हैं, ठीक है, कुछ भी ठेले वेले लगाते हैं, उनका विकास करना है, उनको सामाजिक सुरक्षा का लाभ देना है। ठीक है, इस कार्यक्रम के अंतर्गत भारत सरकार की आठ कल्याणकारी योजनाओं के लिए उनकी पात्रता का आकलन करने और पात्र योजनाओं की मंजूरी के लिए पीएम स्वनिधि लाभार्थियों उनके परिवारों की सामाजिक आर्थिक प्रो, आर्थिक प्रोफाइलिंग की जाती है। ठीक है, तो क्या है, जो भारत सरकार की आठ कल्याणकारी योजनाएं हैं उनकी पात्रता का आकलन करने के लिए, ठीक है, इस कार्यक्रम के अंतर्गत पात्र योजनाओं की मंजूरी के लिए और जो पीएम स्वनिधि लाभार्थी उनके परिवारों की सामाजिक आर्थिक प्रोफाइलिंग की जाती है। इसमें प्रधानमंत्री स्वनिधि योजना एक विशेष सूक्ष्म ऋण सुविधा योजना है। ठीक है, तो ये क्या है, एक सूक्ष्म ऋण मतलब ऋण दिया जा रहा है, सुविधा योजना है। इसका उद्देश्य 24 मार्च 2020।
बीस या उससे पहले से रेहड़ी पटरी के माध्यम से व्यवसाय कर रहे पच्चीस पचास लाख से अधिक लोगों को दस हज़ार रुपये तक का किफ़ायती ऋण प्रदान करना है। तो उन लोगों को क्या है, दस हज़ार रुपये तक का ऋण प्रदान करना है। इस योजना के कार्यान्वयन के लिए भारतीय लघु उद्योग विकास बैंक सिडबी तकनीकी भागीदार है। तो तकनीकी भागीदार सिडबी है। ये सूक्ष्म एवं लघु उद्यम योजना के लिए पुनर्गठित क्रेडिट गारंटी ट्रस्ट के माध्यम से ऋण देने वाली संस्थाओं की क्रेडिट गारंटी का प्रबंधन करेगा। तो फोर्टी वन का हमारा केवल बी सही है, मतलब तीसरा ही सही है, पहला दूसरा नहीं है। अब फोर्टी टू देखते हैं क्वेश्चन, निम्नलिखित में से कौन से कारक किसी विशेष स्थान के जनसंख्या घनत्व में वृद्धि का कारण है? एक आर्थिक अवसर, दूसरा उपजाऊ मृदा, तीसरा स्थलाकृतियाँ, चौथा उत्प्रवास। तो बताना है सही आंसर ए एक दो, बी एक चार, सी दो तीन चार, डी एक दो चार। कौन सा सही है बताइए। तो फोर्टी टू का हमारा डी सही है। किसी विशिष्ट भौगोलिक स्थान पर लोगों का संकेंद्रण जनसंख्या घनत्व कहलाता है। मतलब कि एक स्थान पर कितने लोग रहते हैं, ये कई कारकों से प्रभावित होता है। भौतिक कारक जैसे अनुकूल स्थलाकृतियाँ वाले क्षेत्र जैसे कि नदी घाटियाँ में जनसंख्या का अधिक संकेंद्रण होता है। अगर मान लीजिए अनुकूल स्थलाकृति है, ठीक है, जैसे मैदान है, वहाँ पे नदी है, तो वहाँ पे जनसंख्या अधिक रहेगी। उदाहरण के लिए भारत में गंगा ब्रह्मपुत्र के मैदान विश्व भर में उपजाऊ मृदा के क्षेत्रों में उच्च घनत्व पाया जाता है। जहाँ पे उपजाऊ मृदा होती है वहाँ पे भी घनत्व ज़्यादा होता है, मतलब लोग ज़्यादा रहते हैं। आर्थिक कारक भी जनसंख्या घनत्व को प्रभावित करते हैं। कम या बिना आर्थिक अवसरों वाले क्षेत्रों में आबादी कम होती है। भाई कमाना भी तो पड़ेगा, तो आर्थिक अवसर होने चाहिए। विश्व भर के औद्योगिक क्षेत्र घनी आबादी वाले हैं। जापान में ओसाका और भारत में मुंबई इसके उत्तम उदाहरण हैं। जहाँ औद्योगिक क्षेत्र है वहाँ घनी आबादी है। उत्प्रवास, इमिग्रेशन, किसी विशेष क्षेत्र के लोगों का बाहरी आगमन है, इससे जनसंख्या में कमी आती है, ठीक है, बाहरी आवागमन है ये, मतलब कि आ, आ, किसी विशेष क्षेत्र के लोगों का बाहरी, मतलब वो बाहर रहने चले आते हैं, ठीक है, इससे जनसंख्या में कमी आती है। अप्रवास, इमिग्रेशन, ठीक है, एमिग्रेशन था उत्प्रवास, ठीक है, और अप्रवास इमिग्रेशन से जनसंख्या घनत्व में वृद्धि होती है, मतलब बाहर से लोग आ रहे हैं। फोर्टी टू का हमारे यहाँ डी सही है। अब फोर्टी थ्री देखते हैं। अभ्रक के संदर्भ में निम्नलिखित कथनों पर विचार कीजिए। एक, अभ्रक के उत्पादन में भारत का लगभग एकाधिकार है, जो विश्व के कुल उत्पादन के आधे से अधिक भाग का उत्पादन करता है। दूसरा, भारत के राजस्थान में अभ्रक का सबसे बड़ा भंडार है। तीसरा, अभ्रक में प्रत्यास्था, कठोरता, लोचशीलता और पारदर्शिता का एक अनूठा संयोजन है और इसलिए इसका मुख्य रूप से इलेक्ट्रॉनिक उद्योग में उपयोग किया जाता है। कौन सा सही है? A one two, B one, C one three, D two और थ्री। तो फोर्टी थ्री का हमारा सी सही है। भारत में उत्पादित अधात्विक खनिजों में अभ्रक महत्वपूर्ण खनिज है, एक अधात्विक खनिज है, ठीक है। इसमें प्रत्यास्था, कठोरता, लोचशीलता और पारदर्शिता का एक अनूठा संयोजन होता है। इसमें ऊष्मा और तापमान में अचानक परिवर्तन हेतु प्रतिरोध तथा उच्च परावैद्युत सामर्थ्य होती है, ठीक है। तो इस ये रासायनिक रूप से अक्रिय और स्थिर होता है, तो रासायनिक रूप से अक्रिय होता है और स्थिर होता है और ये जल को अवशोषित नहीं करता है, जल को अवशोषित नहीं करता। अभ्रक का उपयोग मुख्य रूप से विद्युत और इलेक्ट्रॉनिक उद्योगों में किया जाता है। किसमें यूज़ होता है? विद्युत और इलेक्ट्रॉनिक उद्योगों में। इसे अत्यंत पतली चादरों में विघटित किया जा सकता है जो काफ़ी सख्त और सुनम्य होती हैं, ठीक है। इसको पतली चादरों में विघटित कर देते हैं जो सख्त सी होती हैं। देश के कुल संसाधनों में 41% हिस्सेदारी के साथ आंध्र प्रदेश सर्वोच्च स्थान पर है। आंध्र प्रदेश में सबसे ज़्यादा होता है, ठीक है, राजस्थान में नहीं सबसे ज़्यादा होता। इसके बाद राजस्थान में होता है 28%, उड़ीसा में 17%, महाराष्ट्र में 13%, बिहार में 2% का स्थान है। ये संसाधन अल्प मात्रा में झारखंड और तेलंगाना में भी पाया जाता है, कम मात्रा में, ठीक है। राजस्थान में अभ्रक की पट्टी लगभग 320 किलोमीटर लंबाई में जयपुर के भीलवाड़ा और उदयपुर के आसपास विस्तृत है, जयपुर से भीलवाड़ा, ठीक है। कर्नाटक के मैसूर और हसन जिले, वन सेकेंड, ठीक है, कर्नाटक के मैसूर और हसन जिले, तमिलनाडु के कोयम्बटूर, तिरुचिरापल्ली, मदुरई और कन्याकुमारी जिले, केरल के अलेप्पी अलेप्पी, महाराष्ट्र में के रत्नागिरी, पश्चिम बंगाल के पुरुलिया और बांकुरा जिले में भी अभ्रक के निक्षेप पाए जाते हैं। इन स्थानों पर भी मिलते हैं। दिनांक 10 फरवरी 2015 को जारी भारत सरकार की अधिसूचना के अनुसार अभ्रक को गौण या अप्रवा अप्रधान खनिज माइनर मिनरल्स घोषित कर दिया गया है। तो आ, मतलब भारत सरकार ने कहा है कि अभ्रक क्या है, गौण खनिज है, मतलब माइनर मिनरल्स है। भारत में इसका प्रयोग प्राचीन काल से ही आयुर्वेद में एक औषधि के रूप में किया जाता रहा है। तो ये औषधि के रूप में यूज़ होता था। आयुर्वेद में भी इसे अभ्रक के नाम से ही जाना जाता है। आयुर्वेद में, में भी इसे अभ्रक ही बोलते हैं। भारत में तीन प्रमुख प्रकार के अभ्रक हैं, श्वेत अभ्रक, पीत अभ्रक, ठीक है, और श्याम अभ्रक। अभ्रक के उत्पादन में भारत का लगभग एकाधिकार है, जो विश्व के कुल उत्पादन का लगभग साठ परसेंट उत्पादन करता है, मतलब साठ परसेंट भारत ही उत्पादन करता है। हाल ही में अभ्रक के उत्पादन में लग, लगातार गिरावट आई है, लेकिन इसमें गिरावट आई है। प्रौद्योगिकी सुधारों के परिणामस्वरूप विश्व बाजार में प्राकृतिक अभ्रक की मांग में हुई कमी को गिरावट की इस प्रवृत्ति का कारण माना जा सकता है। ठीक है, टेक्नोलॉजी डेवलपमेंट से क्या हुआ है, विश्व बाजार में प्राकृतिक अभ्रक की मांग में कमी हुई है। ध्यातव्य है कि प्रौद्योगिकी सुधारों के कारण पुनर्गठित अभ्रक का उपयोग संभव हो, हो पा रहा है और अभ्रक के विकल्प भी विकसित हो रहे हैं। तो इसके विकल्प भी हैं। उत्पादन भारत में अभ्रक मुख्यतः झारखंड, आंध्र प्रदेश, तेलंगाना, राजस्थान में पाया जाता है। इसके पश्चात तमिलनाडु, पश्चिम बंगाल और मध्य प्रदेश का स्थान है। झारखंड में उच्च गुणवत्ता वाला अभ्रक होता है झारखंड में, ठीक है, हाई क्वालिटी वाला। निचले हजारीबाग पठार की लगभग डेढ़ सौ किलोमीटर लंबी और बाईस किलोमीटर चौड़ी पट्टी में पाया जाता है। आंध्र प्रदेश के नेल्लोर जिले में सर्वोत्तम प्रकार के अभ्रक का उत्पादन किया जाता है।
तो फोर्टी थ्री का हमारा सी सही है, ये पहला और तीसरा सही है, दूसरा नहीं है। अब क्वेश्चन देखते हैं नेक्स्ट फोर्टी फोर। मैग्नीज के संदर्भ में निम्नलिखित कथनों पर विचार कीजिए। एक, इसका उपयोग विरंजक चूर्ण और कीटनाशकों के निर्माण में किया जाता है। दूसरा, ब्राज़ील मैग्नीज अयस्क का विश्व में सबसे बड़ा उत्पादक देश है। तीसरा, जापान भारत के मैग्नीज का सबसे बड़ा खरीदार देश है। तो कौन सा सही है? दो, ए केवल दो, बी दो तीन, सी एक, डी एक तीन। तो फोर्टी फोर का हमारा डी सही है। लौह अयस्क के प्रगलन के लिए मैग्नीज काले रंग की कठोर लोहे जैसी धातु एक महत्वपूर्ण कच्चा माल है। ठीक है, तो जो आयरन ओर होता है उसको प्रगलन के लिए मैग्नीज जो है कच्चा माल की तरह यूज़ होता है। ये क्या होता है? काले रंग की कठोर लोहे जैसी धातु है मैग्नीज। इसका उपयोग लौह मिश्र धातु के विनिर्माण में भी किया जाता है। लोहे की मिश्र धातु बनाने में भी इसका यूज़ किया जाता है। ठीक है, मैग्नीज प्रकृति में स्वतंत्र अवस्था में नहीं पाया जाता, ये प्राय लोहे के साथ संयोजन में पाया जाता है, मतलब अलग से नहीं मिलेगा, लोहे के साथ मिला हुआ मिलेगा। इसका उपयोग विरंजन चूर्ण, ब्लीचिंग पाउडर, कीटनाशक, पेंट, ओबदार बर, बर्तन, ठीक है, ग्लेज्ड पॉटरी, माचिस, बैटरी और चीनी निर्माण, मिट्टी के निर्माण के लिए भी किया जाता है। इन सब चीज़ों को बनाने में इसको यूज़ होता है। दक्षिण अफ्रीका विश्व में मैग्नीज का सबसे बड़ा उत्पादक देश है। तो दक्षिण अफ्रीका में सबसे ज़्यादा मैग्नीज होता है, जो वैश्विक उत्पाद का 33.5 परसेंट उत्पादित करता है। इसका वार्षिक मैग्नीज उत्पादन 6.2 मिलियन टन है, जिसमें से अधिकांश मैग्नीज खनन कालाहारी मरुस्थल से किया जाता है। ठीक है, तो कालाहारी मरुस्थल से ज़्यादा इसका खनन होता है। कालाहारी के बारे में माना जाता है कि यह मैग्नीज के वैश्विक भंडार का सेवेंटी परसेंट से अधिक मौजूद है। तो कालाहारी में क्या है, वैश्विक भंडार का सत्तर परसेंट से अधिक मौजूद है। लगभग एक मिलियन टन के वार्षिक उत्पादन के साथ ब्राज़ील विश्व का पांचवा सबसे बड़ा मैग्नीज उत्पादक देश है। तो ब्राज़ील जो है पहला नहीं पांचवा सबसे बड़ा है। यूक्रेन ट्वेंटी फोर परसेंट, दक्षिण अफ्रीका twenty two percent, Australia sixteen percent के बाद ब्राज़ील में विश्व के मैग्नीज का टेन परसेंट भंडार मौजूद है। कुल उत्पादन का चार से पाँचवा हिस्सा घरेलू स्तर पर खपत होता है और घरेलू मांग बढ़ने के साथ इसका निर्यात लगातार घट रहा है। ठीक है, तो इसकी घरेलू मांग बढ़ रही है। जापान भारत के मैग्नीज का सबसे बड़ा खरीदार है, मतलब जापान सबसे बड़ा खरीदार है मैग्नीज का, और ये भारत के कुल मैग्नीज निर्यात का लगभग दो तिहाई हिस्सा खरीद लेता है। ठीक है, अन्य खरीदारों में संयुक्त राज्य America, United Kingdom, Germany, France और नॉर्वे शामिल है। तो फोर्टी फोर का हमारा डी सही है, पहला और तीसरा, दूसरा सही नहीं है। ठीक है, अब फोर्टी फाइव देखते हैं। लौह अयस्क और कोकिंग कोयले के अतिरिक्त लौह इस्पात उद्योग के लिए निम्नलिखित में से कौन से अपरिहार्य कच्चे माल हैं? एक चूना पत्थर, दूसरा डोलोमाइट, तीसरा मैग्नीज, चौथा अग्र सहमृत्तिका। ठीक है, नीचे दिए गए कूट का प्रयोग कर सही उत्तर चुनना है। ए एक दो चार, बी एक तीन चार, सी दो तीन, डी एक दो तीन चार। बताइए कौन सा सही है।
फोर्टी फाइव का देखिए यहाँ डी सही है। लौह इस्पात उद्योग के विकास ने भारत में तीव्र औद्योगिक विकास के द्वार खोल दिए हैं। भारतीय उद्योग के लगभग सभी क्षेत्र अपनी मूल आधारित अवसंरचना के लिए मुख्य रूप से लोहा और इस्पात उद्योग पर अत्यधिक निर्भर है। ठीक है, तो मतलब ज़्यादातर उद्योग इस पर निर्भर होते हैं। लौह इस्पात उद्योग के लिए लौह अयस्क और कोकिंग कोयले के अतिरिक्त चूना पत्थर, डोलोमाइट, मैग्नीज, अग्रिसह मृत्तिका, फायर क्ले आदि कच्चे माल की आवश्यकता होती है। ठीक है, तो जो लौह इस्पात उद्योग है उसके लिए क्या है, लौह अयस्क और कोकिंग कोयला तो चाहिए, इसके अलावा चूना पत्थर, डोलोमाइट, मैग्नीज, ठीक है, और फायर क्ले, ये सब भी कच्चे माल की तरह यूज़ होता है। इसलिए इसकी निर्माण प्रक्रिया में चार कच्चे माल का उपयोग किया जाता है। ठीक है, ये सभी कच्चे माल स्थूल भार ह्रास वाले होते हैं। ठीक है, इसलिए लौह इस्पात उद्योग की सबसे अच्छी स्थिति कच्चे माल स्रोतों के निकट होती है। भार ह्रास वाला मैंने आपको लास्ट वीडियो में पढ़ाया था, मतलब कि कच्चा माल ज़्यादा भारी होता है, बनने के बाद थोड़ा कम भारी हो जाता है, तो वो जहाँ पे कच्चा माल मिलता है वहीं पे उद्योग होता है। भारत में एक अर्धचंद्राकार क्रीसेंट शेप प्रदेश है जो कि उच्च कोटि के लौह अयस्क, अच्छी गुणवत्ता वाले कोकिंग कोयले और अन्य संपूरकों से समृद्ध है। ठीक है, तो एक क्रीसेंट शेप्ड प्रदेश है जहाँ ये सब मिलता है। इस अर्धचंद्राकार क्षेत्र में छत्तीसगढ़ आएगा, उत्तरी ओडिशा, झारखंड, पश्चिमी बंगाल के भाग शामिल है। ये अच्छी बात है, इसको ध्यान से नोट कर लीजिए। तो फोर्टी फाइव का हमारा डी सही है। फोर्टी सिक्स देखते हैं, निम्नलिखित कथनों पर विचार कीजिए। एक, इसका मुख्य उद्देश्य उच्च उत्पादकता प्राप्त करने और उत्पादक लागत को कम करने के लिए आधुनिक आगतों के उपयोग के माध्यम से फसल उत्पादन करना है। दूसरा, यह आमतौर पर विरल आबादी वाले क्षेत्रों में की जाती है। तीसरा, यह गहन और विस्तृत हो सकती है। तो उपयुक्त कथनों में कृषि के निम्नलिखित प्रकारों में से किसका वर्णन किया गया है, किसके बारे में बात कर रहे हैं? ए मिश्रित कृषि, बी निर्वाह कृषि, सी वाणिज्यिक कृषि, डी खनाबदोश कृषि। फोर्टी सिक्स का आंसर हमारा सी है। यूरोपीय लोगों ने विश्व के अनेक भागों का औपनिवेशीकरण किया और रोपण कृषि जैसे कृषि के कुछ अन्य रूपों की शुरुआत की। ठीक है, तो यूरोपीय लोगों ने इसकी शुरुआत की थी। रोपण कृषि बृहद स्तरीय लाभोन्मुख उत्पादन प्रणाली है। इसे वाणिज्यिक कृषि, कमर्शियल फार्मिंग भी कहते हैं। तो रोपण कृषि, वाणिज्यिक फार्मिंग इसको कहते हैं। वाणिज्यिक कृषि का मुख्य उद्देश्य बाजार की मांग के अनुसार फसलों का उत्पादन करना है। तो जो बाजार की मांग होती है उसके अनुसार फसलों को का उत्पादन करना है। ये गहन इंटेंसिव या विस्तृत एक्सटेंसिव हो सकती है। ठीक है, गहन और विस्तृत हो सकती है। उत्पादन लागत को कम रखने के लिए इस कृषि प्रणाली में अधिकांशतः आधुनिक तरीकों का उपयोग किया जाता है। तो आधुनिक तरीके इसमें यूज़ होते हैं। यह कृषि समानता विरल आबादी वाले क्षेत्रों में की जाती है, जहाँ पे मतलब आबादी कम होती है वहाँ की जाती है। भारत में भूमि का अधिक जनसंख्या दबाव के कारण वाणिज्यिक कृषि समानता नहीं की जाती। यहाँ पे समानता नहीं की जाती क्योंकि भारत में जनसंख्या घनत्व बहुत ज़्यादा है, जनसंख्या दबाव। देश में कुछ राज्यों जैसे पंजाब, हरियाणा, गुजरात, महाराष्ट्र, उत्तर प्रदेश, पश्चिम बंगाल, असम में वाणिज्यिक कृषि की जाती है, यहाँ की जाती है। इस प्रकार की कृषि की मुख्य विशेषता आधुनिक निवेशों जैसे उच्च उत्पादकता किस्में, ठीक है, हाई यील्ड वैरायटी जो सीड्स होते हैं उनको जिनसे उपज ज़्यादा हो, के बीजों, रासायनिक उर्वरकों, कीटनाशकों के प्रयोग से उच्च पैदावार पैदा करना, ये सब लगा के अच्छी पैदावार ली जाती है। कृषि के वाणिज्यिकरण का स्तर विभिन्न प्रदेशों में अलग अलग होता है। उदाहरण के लिए हरियाणा और पंजाब में चावल एक वाणिज्यिक कृषि है, लेकिन उड़ीसा में यह एक निर्वाह फसल सब सबसिस्टेंस क्रॉप है। तो देखिए मतलब इसका स्तर अलग अलग प्रदेशों में अलग अलग होता है। कहीं एक फसल वाणिज्यिक हो सकती है तो दूसरी जगह वो सिर्फ निर्वाह के लिए, मतलब जितना उनका पूरा हो पाए अपना खुद की ज़रूरत उसके लिए होता है। फोर्टी सिक्स का हमारा सी सही है। फोर्टी सेवन देखते हैं। हाल ही में कभी कभी सुर्खियों में उल्लिखित जे फॉर्म संबंधित है। ए युद्ध पीड़ितों के पुनर्वास से, बी मंडियों में किसान की कृषि उपज की बिक्री रसीद से, सी प्रधानमंत्री श्रम योगी मानधन योजना क्रियान्वयन से, डी प्रवासी श्रमिकों की पहचान से। तो बताइए क्या है जे फॉर्म। फोर्टी सेवन का हमारा बी सही है। देखिए पंजाब भारत का पहला राज्य बन गया है जो इस रबी मौसम की फसल रबी मौसम की खरीद से किसानों को तत्काल रूप से डिजिटल फॉर्म जे प्रदान करेगा। तो भारत का पहला राज्य पंजाब है जो क्या है रबी मौसम की जो फसल होगी उसकी खरीद से किसानों को क्या है डिजिटल फॉर्म जे प्रदान करेगा। क्या है फॉर्म जे? मंडियों, अनाज मंडियों में किसी किसान द्वारा बिक्री की गई कृषि उपज की बिक्री रसीद है। मतलब जब किसान होता है वो क्या करता है, अनाज मंडियों में अपना अनाज बेचता है तो क्या है उसको एक बिक्री रसीद मिलती है जो कि विक्रेता किसान के लिए आय प्रमाण के रूप में कार्य करती है। तो उसका एक आय का प्रमाण, इनकम का एक प्रमाण होता है, उसको मतलब जे फॉर्म बोलते हैं। इस फॉर्म को पहले आड़तियों, कमीशन एजेंट द्वारा स्वयं जारी किया जाता था। पहले क्या है कि जो कमीश कमीशन एजेंट होते थे वो जारी करते थे, वो कभी करते थे कभी नहीं करते थे, इसलिए इसको डिजिटलाइज किया गया है। इसका उपयोग वित्त जुटाने, ठीक है, पैसे जुटाना हो, सूचना प्रौद्योगिकी, आईटी छूट प्राप्त करने, सब्सिडी प्राप्त करने, किसानों के बीमा आदि के लिए किया जा सकता है। यह राज्य में गेहूँ और धान दोनों फसलों की कृषि भूमि के रिकॉर्ड के रूप में कार्य करेगा। इसे डिजी लॉकर में भी स्टोर किया जा सकता है। तो बी सही है। फोर्टी सेवन का हमारा बी सही है। अब फोर्टी एट देखते हैं। यह एक विशाल प्रायद्वीप है जो यूरोप और एशिया के महाद्वीपों को जोड़ता है। यह उत्तर पश्चिम में बुल्गारिया के साथ राजनीतिक सीमा साझा करता है। डार्डेनेल्स, मार्मरा सागर और बोस्फोरस जलसंधि इस देश को दो असमान भागों में विभाजित करती हैं। तो उपयुक्त परिच्छेद में निम्नलिखित में से किस देश का वर्णन किया गया है? ए यूनान, बी साइप्रस, सी तुर्की, डी रोमानिया। बताइए किसकी बात हो रही है। फोर्टी एट का आंसर है सी। देखिए टर्की है जो दोनों में है, एशिया और यूरोप में, तो वो पहले ही पता चल गया था अगर आपको थोड़ा भी मैप की जानकारी होगी। तुर्की के राष्ट्रपति ने अपने शासन को सुरक्षित करने के लिए निर्वाचन संबंधी कानूनों में बदलाव को स्वीकृति दे दी है। ठीक है, तुर्की एक विशाल प्रायद्वीप है, मतलब बहुत विशाल प्रायद्वीप है। अभी उधर देखिए कितना बड़ा भूकंप भी आया है, तो हो सकता है क्वेश्चन आए। जो यूरोप पूर्वी थ्रेस के माध्यम से एशिया अनातोलिया पठार के माध्यम से महाद्वीपों को जोड़ता है। हाँ, भूकंप पे भी क्वेश्चन आ सकता है, उसको भी अच्छे से जो भी करंट में है, ऐसा नहीं है कि अपन ने पढ़ा अपन को लगा हाँ इसमें क्या न्यूज़ में होगा, ये पूछा जाएगा कि तुर्की में भूकंप आया, नहीं, तुर्की का मैप देखिए, ठीक है, उसके आसपास की चीज़ें देखिए, उसके बाद भूकंप के बारे में पढ़िए, ऐसे निकाले जाते हैं टॉपिक पढ़ने के लिए।
तो मैं आपको बताया था कि जो यूरोप और एशिया के महाद्वीपों को जोड़ता है, ठीक है, जो तुर्की है। राजनीतिक सीमाओं से संलग्न देश, उत्तर पश्चिम में बुल्गारिया और ग्रीस है। रूस, यूक्रेन, रोमानिया काला सागर के माध्यम से इससे संलग्न है। पूर्व में जॉर्जिया, आर्मेनिया, अजरबैजान और ईरान है। मैप खोल के देखिएगा। दक्षिण में सीरिया और इराक है। भौगोलिक विशेषता है। डार्डनेल्स, मारमरा सागर, सी ऑफ मरमरा और बोस्फोरस जलसंधि काला सागर को भूमध्य सागर, एजियन सागर के जरिए से जोड़ते हुए इसे यूरोप और एशिया के बीच विभाजित करते हैं। इसमें सबसे बड़ी झील वॉन झील है। मुख्य नदियाँ यूफ्रेटिस, किजिल और सकारिया है। सबसे ऊंची चोटी अरारत पर्वत है। फोर्टी एट का हमारा सी सही है। फोर्टी नाइन देखते हैं। तांबे के संदर्भ में निम्नलिखित कथनों पर विचार कीजिए। एक, भारत अपनी आवश्यकता हेतु तांबे के आरक्षित भंडार के मामले में आत्मनिर्भर है। दूसरा, भारत में तांबे का प्रमुख निक्षेप ओडिशा में स्थित है। तीसरा, तांबे का खनन एक महंगी और लंबी प्रक्रिया है क्योंकि तांबे के अयस्क में धातु का प्रतिशत अत्यधिक कम होता है। तो कौन से सही है? केवल एक, केवल दो तीन, केवल एक तीन या तीन। फोर्टी नाइन का डी सही है। देखिए, तार, विद्युत मोटर, ट्रांसफार्मर तथा जनरेटर आदि बनाने और विद्युत उद्योगों के लिए तांबा एक अपरिहार्य धातु है। मतलब तार बनाना, ये सब बनाने में होता है। तांबे का प्रयोग प्राचीन काल से बर्तनों और सिक्कों के निर्माण में किया जाता रहा है। यह एक मिश्रा मिश्रातु योग्य, आघातवर्ध्य और तथा तन्य धातु है। आभूषणों को सुदृढ़ता प्रदान करने के लिए इसे स्वर्ण के साथ भी मिलाया जाता है, सोने के साथ भी मिलाते हैं। ठीक है, भारत में तांबे के सीमित भंडार है। भारत में इसके सीमित ही भंडार है। भारत का परिष्कृत तांबे का आयात वर्ष दो हज़ार सत्रह अठारह में forty four thousand two hundred forty five ton two hundred ninety four point ninety five million dollar के स्तर से दोगुने से अधिक बढ़कर वर्ष दो हज़ार अठारह उन्नीस में ninety two thousand two hundred ninety ton तथा six hundred five point twenty million dollar हो गया है। तो इस तरफ परिष्कृत तांबे का निर्यात वर्ष दो हज़ार सत्रह अठारह में इतना टन था, ठीक है, कि इस तरह से कम होकर आप देख लीजिए इतने रह गया है। इतना ही नहीं, देश अब परिष्कृत तांबे का शुद्ध आयातक बन गया है। मतलब अब क्या है, भारत में वो आयात ज़्यादा करता है तांबे का। भारत को अन्य देशों मुख्यतः संयुक्त राज्य अमेरिका, कनाडा, जिम्बाब्वे, मैक्सिको से तांबा आयात करना पड़ रहा है। तो इन जगहों से भारत को तांबा लेना पड़ता है। तांबे के निक्षेप मुख्यतः झारखंड के सिंहभूमि जिले, मध्य प्रदेश के बालाघाट और राजस्थान के झुंझुनू और अलवर जिलों में पाए जाते हैं। तो भारत में कहाँ है तांबा? देखिए, मुख्यतः झारखंड के सिंहभूमि जिले में, मध्य प्रदेश के बालाघाट, राजस्थान के झुंझुनू और अलवर में। तांबे के गौण उत्पादन आंध्र प्रदेश के गुंटूर जिले का अग्निकुंडाला, कर्नाटक के चित्रदुर्ग और हासन जिले और तमिलनाडु का दक्षिण अर्काट जिला है। तांबे का खनन एक महंगी और लंबी प्रक्रिया है। तांबे का खनन मतलब बहुत एक लंबी प्रक्रिया और एक महंगी प्रक्रिया है, क्योंकि तांबे के अयस्क में धातु प्रतिशत अत्यधिक कम होता है। तांबे का जो अयस्क है उसमें धातु प्रतिशत कम होता है।
भारत में 813 मिलियन टन तांबा अयस्क का सबसे विशाल भंडार राजस्थान राज्य में अवस्थित है। तो भारत में सबसे ज़्यादा कहाँ है? राजस्थान में है। इसके पश्चात झारखंड तथा मध्य प्रदेश का स्थान आता है। अखिल भारतीय स्तर पर तांबे के संरक्षित भंडार का शेष 7.9 परसेंट भाग आंध्र प्रदेश, गुजरात, हरियाणा, कर्नाटक, महाराष्ट्र, मेघालय, नागालैंड, उड़ीसा, सिक्किम, तमिलनाडु, तेलंगाना, उत्तराखंड और पश्चिम बंगाल में अवस्थित है। तो फोर्टी नाइन का हमारा डी सही है, केवल तीसरा सही है, ठीक है, पहला दूसरा सही नहीं है। अब फिफ्टी देखते हैं। भारत में सौर ऊर्जा लक्ष्यों के संदर्भ में निम्नलिखित कथनों पर विचार कीजिए। एक, भारत वर्तमान में संस्थापित सौर ऊर्जा क्षमता के मामले में विश्व में दूसरे स्थान पर है। दूसरा, वर्ष 2011 के पश्चात भारत का सौर ऊर्जा क्षेत्र 50 परसेंट से अधिक की चक्रवृद्धि वार्षिक वृद्धि दर से वृद्धि कर रहा है। तीसरा, भारत के जवाहरलाल नेहरू राष्ट्रीय सौर मिशन के तहत वर्ष 2030 तक 300 गीगावाट की कुल संस्थापित ऊर्जा क्षमता प्राप्त करने का लक्ष्य निर्धारित किया गया है। तो कौन सा सही है? ए एक दो तीन, बी एक दो, सी एक तीन, डी दो तीन। फिफ्टी का हमारा डी सही है। एक हालिया रिपोर्ट में यह संभावना व्यक्त की गई है कि भारत वर्ष 2022 तक 100 गीगावाट सौर ऊर्जा क्षमता स्थापित करने से संबंधित अपने लक्ष्य की प्राप्ति में विफल हो सकता है। मतलब 100 गीगावाट का जो लक्ष्य है उससे विफल हो सकता है। अप्रैल 2022 तक 100 गीगावाट के लक्ष्य की केवल 50 परसेंट क्षमता को ही स्थापित किया गया है, मतलब 50 परसेंट ही क्षमता प्राप्त की है। इसमें से 60 गीगावाट उपयोगिता पैमाने यूटिलिटी स्केल पर और 40 गीगावाट रूफटॉप सौर क्षमता के रूप में स्थापित किया गया है। भारत का सौर क्षेत्र वर्ष 2011 के बाद से भारत का सौर क्षेत्र वर्ष 2011 के 0.5 गीगावाट स्तर के लगभग 59 परसेंट की चक्रवर्ती वार्षिक वृद्धि दर, ठीक है, आ, के साथ वर्ष 2021 में पचपन गीगावाट के स्तर पर पहुँच गया है। भारत वर्तमान में संस्थापित सौर ऊर्जा क्षमता के मामले में पाँचवें स्थान पर है, तो पाँचवें स्थान पर है वो। विद्यमान गैप के कारण, क्या कारण है गैप के? महामारी के कारण आपूर्ति श्रृंखला में व्यवधान उत्पन्न हुआ है, सप्लाई चेन, ठीक है, डिस्टर्ब हुई है महामारी के कारण। नेट मीटरिंग या ग्रिड की अधिशेष विद्युत वापस देने वाले पेइंग यूजर्स की सीमाएं, आयातित सेल और मॉड्यूल आदि पर करारोपण के कारण ऐसा हुआ है। मुख्य अनुशंसाएं, राष्ट्रीय स्तर पर कार्यान्वयन के लिए नेट मीटरिंग और बैंकिंग सुविधाओं का नियमित नियमन हो, ठीक है। राज्यों द्वारा अक्षय ऊर्जा खरीद का सख्त प्रवर्तन, बैटरी ऊर्जा भंडार प्रणालियों आदि के लिए पूंजीगत सब्सिडी। भारत ने जवाहरलाल नेहरू राष्ट्रीय सौर मिशन, राष्ट्रीय सौर मिशन वर्ष 2010 में शुरू के तहत वर्ष 2022 तक 100 गीगावाट और वर्ष 2030 तक 300 गीगावाट की कुल संस्थापित ऊर्जा क्षमता प्राप्त करने का लक्ष्य निर्धारित किया है। फिफ्टी का हमारा डी सही है, दूसरा तीसरा सही है, पहला सही नहीं है। फिफ्टी वन, तो क्वेश्चन फिफ्टी वन है, निम्नलिखित युग्मों पर विचार कीजिए। फसल और जलवायु क्षेत्र किस जलवायु क्षेत्र से है? एक गन्ना, शीतोष्ण घास के मैदान, दूसरा जैतून भूमध्यसागरीय क्षेत्र, तीसरा कोको भूमध्य रेखीय क्षेत्र। तो उनमें से कौन से सही हैं? केवल एक या दो, बी केवल दो तीन, सी तीन, डी दो। बताना है कौन सा सही है।
तो 51 का हमारा बी सही है। देखिए उष्णकटिबंधीय मानसूनी जलवायु में उष्णकटिबंधीय नकदी फसलों नकदी फसलों की एक विस्तृत श्रृंखला की कृषि की जाती है। इस श्रेणी की सबसे महत्वपूर्ण फसल गन्ना है। तो जो उष्णकटिबंधीय मानसूनी जलवायु है उसमें ये होता है गन्ना। वस्तुतः विश्व के कुल चीनी उत्पादन का दो तिहाई भाग उष्णकटिबंधीय देशों द्वारा उत्पादित किया जाता है। वर्ल्ड में जो टोटल चीनी होती है उसका टू थर्ड जो है वो उष्णकटिबंधीय देशों द्वारा उत्पादित होता है। गन्ने का उत्पादन प्रचुर वर्षा और धूप वाले बागानों और छोटी जोतों में किया जाता है। तो गन्ने का उत्पादन जहाँ वर्षा अच्छी होती है, धूप होती है, वहाँ पे बागानों में किया जाता है। जैतून की कृषि भूमध्य सागरीय जलवायु में बृहद पैमाने पर की जाती है। जो जैतून की कृषि है वो भूमध्य सागरीय जो जलवायु जहाँ मिलती है वहाँ पर होती है। ये बहुत कठोर और लंबी जड़ों वाला वृक्ष होता है। साथ ही ये दस इंच से कम वार्षिक वर्षा के साथ अत्यंत निम्न गुणवत्ता वाली चूनायुक्त मृदा में भी जीवित रह सकता है। तो काफ़ी कम वर्षा में भी रह सकता है। कोको एक उष्णकटिबंधीय रोपड़ फसल है। जो कोको है वो क्या है, उष्णकटिबंधीय रोपड़ फसल है, ठीक है। और जो उष्ण और आर्द्र भूमध्य रेखीय जलवायु के लिए अनुकूलित होती है, मतलब जो मैं भूमध्य रेखीय क्षेत्र होता है वहाँ पे जहाँ गर्मी और आर्द्रता ज़्यादा है वहाँ के लिए अनुकूलित है। इसकी कृषि पश्चिम अफ्रीका, गिनी की खाड़ी के तटवर्ती क्षेत्रों में बृहत स्तर पर भी आ, की जाती है, ठीक है। इसके दो प्रमुख उत्पादक देश घाना और नाइजीरिया, घाना और नाइजीरिया में ज़्यादा होता है। फिफ्टी वन का बी सही है, दूसरा तीसरा सही है, पहला सही नहीं है। अब देखते हैं फिफ्टी टू। स्वीट क्रूड के संदर्भ में निम्नलिखित कथनों पर विचार कीजिए। एक, इसमें सल्फर नहीं होता। दूसरा, इसमें निष्कर्षण हेतु कम ऊर्जा की आवश्यकता होती है तथा एक बार निष्कर्षण के उपरांत इससे उच्च गुणवत्ता वाले गैसोलीन का उत्पादन किया जाता है। तीसरा, वेनेजुएला स्वीट क्रूड ऑयल का प्रमुख उत्पादक देश है। इनमें से कौन सा या से सही है? ए एक दो, बी तीन, सी एक तीन, डी दो। टू फिफ्टी टू का हमारा डी सही है। देखिए क्रूड ऑयल अथवा परिष अपरिष्कृत तेल एक प्रकार का जीवाश्म ईंधन है। जो क्रूड ऑयल है, ठीक है, वो क्या है, एक जीवाश्म ईंधन है जो प्राकृतिक रूप से पाया जाता है, प्राकृतिक रूप से हमें मिलता है। यह हाइड्रोकार्बन निक्षेपों तथा अन्य कार्बनिक पदार्थों से बना एक अपरिष्कृत पेट्रोलियम उत्पाद है। तो जो हाइड्रोकार्बन निक्षेप होते हैं और अन्य कार्बनिक पदार्थों से ही बना होता है। अपरिष्कृत तेल को इसके इसमें विद्यमान सल्फर की मात्रा के आधार पर दो वर्गों में वर्गीकृत किया गया है, स्वीट क्रूड ऑयल और सोर क्रूड ऑयल। तो देखिए जैसे सल्फर की जैसे इसमें मात्रा होती है उसके अनुसार इसे दो भाग में बांट देते हैं। एक को बोलते हैं स्वीट क्रूड ऑयल और दूसरा होता है sour crude oil. Sweet crude oil में सल्फर की मात्रा अपेक्षाकृत कम 0.5 परसेंट होती है। तो जो स्वीट क्रूड ऑयल है उसमें सल्फर कम होता है, ठीक है। सल्फर की अधिक मात्रा वाले क्रूड ऑयल को सोर क्रूड ऑयल कहा जाता है। तो जिसमें ज़्यादा होती है वो सोर कहलाता है और जिसमें कम होती है वो स्वीट कहलाता है सल्फर, ठीक है। स्वीट क्रूड ऑयल के निष्कर्षण हेतु कम ऊर्जा की आवश्यकता होती है तथा एक बार निष्कर्षण के उपरांत इसमें इससे उच्च गुणवत्ता वाले गैसोलीन का उत्पादन किया जाता है। तो जो स्वीट क्रूड ऑयल है उसके लिए जो निकालने के लिए कम ऊर्जा की आवश्यकता होगी।
ठीक है, और एक बार निकालने के बाद इसमें उच्च गुणवत्ता वाले गैसोलीन का उत्पादन किया जाता है। इराक स्वीट क्रूड ऑयल के प्रमुख उत्पादकों में से एक है। तो इराक में इसका प्रमुख उत्पादक है। उन प्रमुख स्थानों जहां से स्वीट क्रूड प्राप्त हुआ है में पूर्वी उत्तरी अमेरिका में एपलेशियन द्रोणी, पश्चिमी टेक्सास, उत्तरी डकोटा, सस्केचेवान के बकेन फॉर्मेशन, यूरोप का उत्तरी सागर, उत्तरी अफ्रीका, ऑस्ट्रेलिया, इंडोनेशिया सहित सुदूर पूर्व फार ईस्ट के क्षेत्र इसमें शामिल है। दूसरी तरफ सोर क्रूड ऑयल में अशुद्धियाँ बहुत ज़्यादा हैं। जो सोर क्रूड ऑयल होता है उसमें अशुद्धि ज़्यादा होती है, जैसे सल्फर, जैसे गैस या अन्य पेट्रोलियम आधारित उत्पादों में संसाधित होने से पूर्व हटाया जाना आवश्यक होता है। ठीक है, तो जैसे सल्फर इसमें बहुत होता है तो इसको हटाना पड़ता है। वेनेजुएला सोर क्रूड ऑयल का प्रमुख उत्पादक देश है। तो फिफ्टी टू का हमारा डी सही है, केवल दूसरा सही है। ठीक है, अब देखते हैं क्वेश्चन फिफ्टी थ्री। कृषि के कोलखोज मॉडल के संदर्भ में निम्नलिखित कथनों पर विचार कीजिए। एक, इसे साम्यवादी देश चीन में प्रारंभ किया गया था। दूसरा, सहकारी और सामूहिक कृषि दोनों से संबंधित है। तो कौन सा से सही है? केवल एक, केवल दो, एक दो दोनों, ना तो एक ना तो दो। तो देखिए इसका डी सही है। सामूहिक कृषि या को, कोलखोज कृषि, मतलब इसका दूसरा नाम है सामूहिक कृषि, सोवियत संघ द्वारा स्टार्ट की गई थी। ठीक है, इस प्रकार की कृषि का आधारभूत सिद्धांत इसमें उत्पादन के साधनों का स्वामित्व संपूर्ण समाज और सामूहिक श्रम पर आधारित होता है। तो मतलब इसके उत्पादन के जो साधन होते हैं उन पर जो स्वामित्व होता है पूरे समाज का होता है। ठीक है, और सामूहिक श्रम पर ये आधारित होते हैं। सामूहिक कृषि को कृषि के पूर्ववर्ती मॉडल में सुधार और कृषि उत्पादन में दक्षता और आत्मनिर्भरता में सुधार के लिए प्रस्तुत किया गया था। ठीक है, सहकारी कृषि में किसान अपने संसाधनों को जमा करते हैं और संसाधनों में उसकी हिस्सेदारी के अनुसार उसका स्वामित्व रहता है। इस, इसलिए इसमें कोई सामाजिक स्वामित्व नहीं होता। इस प्रकार कोलखोज सहकारी कृषि से संबंधित नहीं है। तो जो कोलक खोज कोलखोज है वो सहकारी कृषि से रिलेटेड नहीं है। तो देखिए फिफ्टी थ्री का हमारा डी सही है, ना तो एक ना तो दो, दोनों ही सही नहीं है। अब देखते हैं फिफ्टी फोर, दालों के संदर्भ में निम्नलिखित में से कौन सा कथन सही नहीं है पूछा गया है। एक देश में कुल बोए गए क्षेत्र में लगभग दस प्रतिशत से अधिक भाग पर दालें उगाई जाती हैं। बी, भारत विश्व के दालों का सबसे बड़ा उत्पादक होने के साथ साथ सबसे बड़ा उपभोक्ता भी है। सी, सभी दालें वायु से नाइट्रोजन को स्थिरीकृत करके मृदा उर्वरता को बनाए रखने में सहायता करती हैं। तीसरा, राजस्थान, महाराष्ट्र, मध्य प्रदेश के प्रमुख दलहन उत्पादक राज्य हैं। फिफ्टी फोर का सी सही है। देखिए प्रमुख मात्रा में प्रोटीन के स्रोत होने के कारण दालें शाकाहारी भोजन की प्रमुख संगठक है। तो इसमें प्रोटीन अच्छा होता है दाल में। भारत विश्व में दालों का सबसे बड़ा उत्पादक और सबसे बड़ा उपभोक्ता है, मतलब सबसे ज़्यादा उगाते हैं और सबसे ज़्यादा खा भी लेते हैं, जो विश्व वैश्विक उत्पादन के लगभग चौबीस परसेंट का योगदान देता है। टोटल ट्वेंटी फोर परसेंट है वैश्विक उत्पादन का देखा जाए तो। भारत दालों का सबसे बड़ा आयातक भी है, सबसे ज़्यादा आयात भी करता है। राजस्थान, महाराष्ट्र, मध्य प्रदेश देश के प्रमुख दलहन उत्पादक राज्य हैं। ठीक है, तो डी भी सही है। विभिन्न कृषि जलवायु क्षेत्रों में बड़ी संख्या में दालें उगाई जाती हैं।
देखिए, खरीफ में उगाई जाती है अरहर, तुअर, उड़द, मूंग, बरबटी, लोबिया, खसारा, पता नहीं, हाँ यही लिखा है शायद। रबी में उगाया जाता है चना, मटर और मसूर। तो रबी में होता है चना, मटर, मसूर। जायद, देखिए खरीफ की फसल होती है, रबी की फसल होती है, जायद की फसल होती है। ग्रीष्म ऋतु में उगाया जाता है उड़द, मूंग, लोबिया। तो याद रखिए कौन सी फसल किस मौसम में होती है, ठीक है। विश्व के औसत नौ सौ नौ किलोग्राम प्रति हेक्टेयर की तुलना में सभी दलहनों की औसत उपज लगभग छः छः सौ साठ किलोग्राम प्रति हेक्टेयर है, ठीक है। आश्चर्यजनक रूप से बह, बहरीन की औसत उपज अठारह हज़ार चार सौ पिचासी किलोग्राम प्रति हेक्टेयर है, जो विश्व में सर्वाधिक है। तो आ, मतलब बहरीन की औसत उपज ज़्यादा है, इससे स्पष्ट होता है कि उपज बढ़ाने की काफ़ी गुंजाइश है, मतलब उपज जो है अभी बढ़ा सकते हैं। देश में दलहन की अत्यधिक खेती दक्कन की शुष्क भूमि और मध्य पठारी भागों और देश के उत्तर पश्चिम भागों में होती है। तो कहाँ कहाँ ये होती है? दक्कन की शुष्क भूमि में, मध्य पठारी भागों में, देश के उत्तर पश्चिम भागों में होती है। देश में कुल बोए गए क्षेत्र के लगभग ग्यारह प्रतिशत भाग में दालें उगाई जाती हैं। तो देश का जो कुल बोया क्षेत्र है उसमें ग्यारह प्रतिशत भाग में क्या है, दालें उगाई जाती हैं। शुष्क क्षेत्रों में वर्षा आधारित फसल होने के कारण दालों की उत्पादकता कम है। तो जो शुष्क क्षेत्र है उसमें क्या है, ये वर्षा आधारित होने के कारण इसकी उत्पादकता कम है और उसमें वार्षिक उतार चढ़ाव पाया जाता है। दालों को कम आर्द्रता की, इसको आर्द्रता कम चाहिए होती है, कम आर्द्रता की आवश्यकता होती है, उन्हें शुष्क परिस्थिति में भी उगाया जा सकता है, मतलब जहाँ ड्राई एरिया है वहाँ ये उग सकते हैं। फलीदार फसल होने के कारण अरहर को छोड़कर अन्य सभी फसलें वायु से नाइट्रोजन को स्थिरीकृत करके मृदा उर्वरता को बनाए रखने में सहायता करती हैं। तो देखिए अरहर नहीं करती है नाइट्रोजन को स्थिरीकृत, तो उसमें सभी लिखा था तो ये गलत हो गया, इसलिए इसलिए इन फसलों का अधिकांशतः अन्य फसलों के साथ आवर्तन रोटेशन में उगाया जाता है। तो मतलब आ, आ, इसलिए क्या है, इसको रोटेशन में उगाते हैं। यहाँ पर खेसारी लिखा हुआ है एंड में, ठीक है, जो खरीफ की फसल में, तो मैंने बता दिया, कंफ्यूजन ना हो। फिफ्टी फोर का हमारा सी सही है, मतलब सी इन्हें पूछा था कौन सा सही नहीं है, तो सी सही नहीं था, ठीक है, सभी दालें इसमें नहीं आएंगे। फिफ्टी फाइव देखते हैं, निम्नलिखित युग्मों पर विचार कीजिए। जनजातीय व्यवसाय, एक बिंदीबू खनाबदोश चरवाहे, दूसरा बुशमैन आदिम शिकारी और संग्राहक, तीसरा गोबी मंगोल कारवा व्यापारी। तो इनमें से कौन सा सही है? केवल तीन, केवल दो तीन, केवल एक या केवल दो? तो फिफ्टी फाइव का डी सही है। देखिए बिंदीबू या एबोरिजिन्स मूल निवासी ऑस्ट्रेलिया की एक जनजाति है ये। ये आदिम शिकारी और संग्रह संग्रह करता है, ये शिकार करते हैं, संग्रह करते हैं। ये ऑस्ट्रेलिया के ग्रेट सैंडी मरुस्थल और गिब्सन मरुस्थल में निवास करते हैं, इसलिए एक सही नहीं है। तो बुशमैन अफ्रीकी महाद्वीप में कालाहारी मरुस्थल मरुस्थल में निवास करने वाली जनजाति है। बुशमैन कहाँ है? कालाहारी मरुस्थल अफ्रीका में है। ये आदिम शिकारी और संग्रह करता है, तो ये भी शिकारी हैं। तो दूसरा सही है। गोबी मंगोल खानाबदोश चरगाह है, तो ये चरगाह है, ठीक है, मंगोल जो है वहाँ पे।
तो फिफ्टी फाइव का हमारा डी सही है, केवल दूसरा ही सही है। अब देखते हैं क्वेश्चन फिफ्टी सिक्स, हाल ही में सुर्खियों में रहे भारतीय टेंट कुर्म कचू कचुगा टेक्टा टेक्टा के संदर्भ में निम्नलिखित कथनों में से कौन से सही है? एक, यह वन्यजीव संरक्षण अधिनियम 1972 की अनुसूची एक के तहत संरक्षित है। ठीक है, भारतीय टेंट कुर्म मतलब कछुआ के बारे में पूछा गया है। दूसरा, इसे आईयूसीएन की लाल सूची में लीस्ट कंसर्न के रूप में वर्गीकृत किया गया है। तीसरा, ये केवल मध्य प्रदेश में नर्मदा नदी में पाया जाता है। तो कौन सा इसमें सही है? केवल एक, केवल दो तीन, केवल एक तीन या केवल एक दो? तो फिफ्टी सिक्स का हमारा डी सही है। केंद्रीय पर्यावरण, वन और जलवायु परिवर्तन राज्य मंत्री के अनुसार ऐसी कोई रिपोर्ट नहीं है जो नर्मदा नदी में अवैध खनन के कारण भारतीय टैट कुर्म कचुगा टेक्टा टेक्टा के विलुप्त होने के कगार पर पहुँचने का संकेत है। ठीक है, तो इसका साइंटिफिक ये नाम होगा टेक्टा टेक्टा। ठीक है, तो उनने मतलब जो हमारे केंद्रीय वन और पर्यावरण जलवायु परिवर्तन राज्य मंत्री, उन्होंने कहा ऐसी कोई रिपोर्ट नहीं आई कि नर्मदा नदी में अवैध खनन के कारण जो ये भारतीय टेंट कुर्म है इनके विलुप्त होने, ये विलुप्त होने के कगार पर पहुँचने का संकेत है, ऐसा कुछ आ, कोई रिपोर्ट नहीं है। उन्होंने आगे सूचित किया कि नर्मदा नदी में भारतीय टेंट कुर्म का अवैध खनन के प्रभाव और नदी पारिस्थितिकी तंत्र पर इसके प्रभाव के संदर्भ में भारतीय प्राणी सर्वेक्षण द्वारा कोई सर्वेक्षण नहीं किया गया है। तो इस संदर्भ में कोई सर्वेक्षण नहीं किया गया है। भारतीय टेंट कुर्म पेंगासुरा टेंट टेंटोरिया भारत के वन्य जीव संरक्षण अधिनियम 1972 के तहत अनुसूची एक में शामिल है। तो ये अनुसूची एक में आता है। आईयूसीएन की स्थिति है इसकी लीस्ट कंसर्न, ज़्यादा कंसर्न नहीं है इनका। कछुए की प्रजाति भारत, नेपाल, बांग्लादेश की मूल निवासी है और ताजे जल की नदियों, अनूपों, तालाबों में पाई जाती है। इसके पर्यावासों में नदी के किनारे जलकुंड और नदी के किनारे धीमी गति से प्रभावित जल शामिल है। ये कुशल तैराक होते हैं, मुख्य रूप से शाकाहारी होते हैं। बाद में इसके समान पर्यावासों में मतलब कहाँ होते हैं, उड़ीसा, महाराष्ट्र, आंध्र प्रदेश, असम, मध्य प्रदेश इत्यादि शामिल है। इन सब में ये पाए जाते हैं, इसलिए तीसरा सही नहीं था। तो फिफ्टी सिक्स का हमारा डी सही है, एक दो सही है, तीसरा सही नहीं है। फिफ्टी सेवन देखते हैं, निम्नलिखित राज्यों में से प्रत्येक के सबसे उत्तरी बिंदु को ध्यान में रखते हुए उन्हें उत्तर से दक्षिण की व्यवस्थित कीजिए। एक राजस्थान, दूसरा गुजरात, तीसरा मध्य प्रदेश, चौथा उड़ीसा। तो इनमें से कौन सा सही है? ठीक है, ए एक तीन दो चार, बी एक तीन चार दो, सी एक तीन एक दो चार, डी तीन एक चार दो। तो फिफ्टी सेवन का ए सही है, आप देख सकते हैं गुजरात दिख रहा है आपको, ठीक है, उड़ीसा, राजस्थान, मध्य प्रदेश, ठीक है। सबसे पहले आपको दिख रहा है कि राजस्थान ऊपर है सबसे ज़्यादा ऊंचाई में देखा जाए, ठीक है। उसके बाद आपको दिख रहा है एमपी, ठीक है, फिर गुजरात और उड़ीसा थोड़ा नीचे है। तो राजस्थान राज्य ट्वेंटी थ्री पॉइंट थ्री डिग्री से थर्टी पॉइंट ट्वेल्व डिग्री उत्तरी अक्षांश तथा sixty nine point thirty degree से seventy eight point seventeen degree पूर्वी देशांतर के मध्य स्थित है, ठीक है। आप देख सकते हैं उड़ीसा किस अक्षांश के मध्य तक विस्तृत है। मध्य प्रदेश जो भौगोलिक रूप से भारत के हृदय स्थल को प्रदर्शित करता है, आप इसका अक्षांश देख सकते हैं, ठीक है, और गुजरात का देख सकते हैं। इस प्रकार राज्यों के सबसे उत्तरी बिंदु को उत्तर से दक्षिण व्यवस्थित किया जाता है। तो इनके जो उत्तरी बिंदु है उसको देखिए तो सबसे पहले राजस्थान आएगा, फिर मध्य प्रदेश आएगा, फिर गुजरात आएगा, उसके बाद उड़ीसा आता है। तो ये सही है। आप देखिए इंडिया का मैं बहुत बार बनाई है, मैं कहूँगी देखिए मतलब क्योंकि ऐसे ऊपर नीचे से लगाने वाले क्वेश्चंस बहुत आते हैं, तो ज़्यादा से ज़्यादा मैप को डेली स्टडी करिए, थोड़ी देर उसको देखिए उसमें क्या क्या आ रहा है, उनकी जो राजधानी है उनको देखिए, नदी पहाड़ सब देखिए, तो आपको धीरे धीरे मैप दिमाग में बनेगा। फिफ्टी सेवन का ए सही है। फिफ्टी एट देखते हैं। रोपड़ कृषि के संदर्भ में निम्नलिखित कथनों पर विचार कीजिए। इस प्रकार की कृषि स्टेपीज, प्रेरीज और पंपास क्षेत्रों में सबसे अच्छी तरह से विकसित होती है। दूसरा, फेजेंडा ब्राज़ील में बड़े कॉफ़ी बागान है। तीसरा, इस प्रकार की कृषि में एक ही क्षेत्र में कई रोपड़ फसलें उगाई जाती है। तो कौन से सही है? केवल दो, केवल एक दो, केवल एक तीन या एक दो तीन। फिफ्टी एट का हमारा ए सही है। रोपड़ कृषि भी एक प्रकार की वाणिज्यिक खेती है। इस प्रकार की खेती में लंबे चौड़े क्षेत्र में एकल फसल बोई जाती है। तो मतलब रोपड़ कृषि क्या है? वाणिज्यिक खेती होती है। रोपड़ कृषि उद्योग और कृषि के बीच अंतराप्रष्ट है, मतलब कृषि और उद्योग दोनों इसमें होते हैं। रोपण कृषि व्यापक क्षेत्र में की जाती है, बहुत बड़े क्षेत्र में की जाती है, जो अत्यधिक पूंजी और प्रवासी श्रमिकों की सहायता से की जाती है। ज़्यादा पूंजी और प्रवासी श्रमिक इसमें लगे होते हैं। इस कृषि से प्राप्त समस्त उत्पादन उद्योग में कच्चे माल के रूप में प्रयोग होता है। जो भी इसमें होता है वो क्या है, कच्चे माल के रूप में इंडस्ट्री में यूज़ होता है। भारत में चाय, कॉफ़ी, रबड़, गन्ना, केला इत्यादि महत्वपूर्ण रोपण फसलें हैं। असम और उत्तरी बंगाल में चाय, कर्नाटक में कॉफ़ी वहाँ की मुख्य रोपण फसलें हैं। रोपण कृषि की शुरुआत यूरोपीय लोगों द्वारा उष्णकटिबंधीय क्षेत्रों में स्थित उपनिवेशों में की गई थी। तो यूरोपीय लोगों ने स्टार्ट किया था। चाय, कॉफ़ी, कोकोआ, रबड़, कपास, पाम तेल, गन्ना, केला और अनानास कुछ महत्वपूर्ण रोपण फसलें हैं। इस कृषि की प्रमुख विशेषता यह है कि इसमें कृषि क्षेत्र का आकार बहुत विस्तृत होता है, बड़ा क्षेत्र होता है। इसमें अधिक पूंजी निवेश, उच्च प्रबंधन और तकनीकी आधार एवं वैज्ञानिक विधियों का प्रयोग किया जाता है। यह एक एकल फसली कृषि है, ठीक है। तो एकल फसली है, इसमें किसी एक फसल के उत्पादन पर ही संकेंद्रित किया जाता है। श्रमिक सस्ते मिल जाते हैं और परिवहन की प्रणाली अच्छी होती है, जो उत्पादों के निर्वा निर्यात के लिए बागानों को बाजार से सुचारू रूप से जोड़ती है। फ्रांसीसियों ने पश्चिम अफ्रीका में कोको और कॉफ़ी का रोपण किया। तो फ्रांसीसियों ने जो पश्चिम अफ्रीका है उसमें कॉफ़ी का रोपण किया। अंग्रेज़ों ने भारत, श्रीलंका में चाय के बागान, मलेशिया में रबड़ के बागान, वेस्ट इंडीज़ में गन्ने और केले के बागान विकसित किए। स्पेन और अमेरिकी वासियों ने फिलीपींस में नारियल गन और गन्ने के बागान लगाए। इंडोनेशिया में एक समग्र गन्ने के बागानों पर डचों, हॉलैंड वासियों का एकाधिकार था। ब्राज़ील में अभी भी कुछ कॉफ़ी बागान जिन्हें फेजेंडा बड़े बागान कहा जाता है, यूरोप वासियों के नियंत्रण में है। तो ब्राज़ील में क्या है, कॉफ़ी बागान जिसे फेजेंडा कहा जाता है। वर्तमान में अब अधिकतर बागानों का स्वामित्व देशों की सरकार और संबंधित देश के नागरिकों के नियंत्रण में है। विस्तृत वाणिज्यिक अनाज कृषि यूरेशिया के स्टेपीज, ठीक है, अनाज कृषि स्टेपीज, कनाडा, अमेरिका के प्रेरीज, अर्जेंटीना के पंपास, दक्षिण अफ्रीका के वेल्स, ऑस्ट्रेलिया के डाउन्स, न्यूजीलैंड के कैंटरबरी के मैदानों में अच्छी तरह से विकसित होती है, ठीक है।
ये हमारा हो गया ये वाला क्वेश्चन। तो फिफ्टी एट का हमारा केवल ए सही है, दूसरा सही है। फिफ्टी नाइन देखते हैं अब क्वेश्चन। भारत में कृषि जलवायु क्षेत्रों के संदर्भ में निम्नलिखित कथनों पर विचार कीजिए। एक राष्ट्रीय कृषि आयोग 1971 ने देश को पंद्रह कृषि जलवायु क्षेत्र में वर्गीकृत किया था। दूसरा, सातवें योजना आयोग द्वारा देश को भौगोलिक स्वरूप और जलवायु के आधार पर पंद्रह व्यापक कृषि जलवायु क्षेत्रों में विभाजित किया गया था। कौन से सही है? केवल एक, केवल दो, एक दो एक दो दोनों, ना तो एक ना तो दो। तो फिफ्टी नाइन का हमारा बी सही है। देखिए, कृषि जलवायु वर्गीकरण कृषि के लिए उपयोगिता को ध्यान में रखते हुए किया गया एक जलवायु वर्गीकरण है। आ, मतलब कृषि जलवायु उसका वर्गीकरण किया जाता है कृषि की उपयोगिता को देखते हुए। राष्ट्रीय कृषि आयोग जो था नाइनटीन सेवेंटी वन ने देश को एक सौ सत्ताईस मतलब वन हंड्रेड ट्वेंटी सेवन कृषि जलवायु क्षेत्रों में वर्गीकृत किया था। ठीक है, तो इतने सारे क्षेत्रों में बांटा था। योजना आयोग ने सातवीं योजना 1985 से 1990 की योजना लक्ष्यों के मध्यावर मध्यावधि मूल्यांकन के परिणामस्वरूप देश को भौतिक स्वरूप और जलवायु के आधार पर पंद्रह व्यापक कृषि जलवायु क्षेत्रों में विभाजित किया। तो दूसरा सही है कि इन्होंने पंद्रह उसमें बांटा था। प्रत्येक क्षेत्र के संसाधन के विकास, संसाधनों के विकास, संसाधन संबंधी बाध्यताओं और क्षमताओं को के ढांचे के भीतर उपयुक्त तरीके से इनके इष्टतम उपयोग पर बल दिया गया। पंद्रह कृषि जलवायु क्षेत्र निम्नानुसार है। क्षेत्र एक कहाँ है? पश्चिम हिमालय क्षेत्र, जम्मू कश्मीर, उत्तर प्रदेश में। दूसरा क्षेत्र है पूर्वी हिमालय क्षेत्र, असम, सिक्किम, पश्चिम बंगाल और सभी पूर्वोत्तर राज्य। तीसरा क्षेत्र है निचले गंगा के मैदानी क्षेत्र, पश्चिम बंगाल में। चौथा मध्य गंगा के मैदानी क्षेत्र, उत्तर प्रदेश और बिहार में। क्षेत्र पाँच ऊपरी गंगा के मैदानी क्षेत्र, उत्तर प्रदेश में। क्षेत्र छठवां है गंगा पार का मैदानी क्षेत्र, पंजाब, हरियाणा, दिल्ली और राजस्थान में। सातवां क्षेत्र है पूर्वी पठार पहाड़ी क्षेत्र, महाराष्ट्र, उत्तर प्रदेश, उड़ीसा और पश्चिम बंगाल में। क्षेत्र आठ है मध्य पठार पहाड़ी क्षेत्र, मध्य प्रदेश, राजस्थान, उत्तर प्रदेश में। नौवां है पश्चिमी पठार तथा पहाड़ी क्षेत्र, महाराष्ट्र, मध्य प्रदेश, राजस्थान में। दक्षिणी दसवां दक्षिणी पठार एवं पहाड़ी क्षेत्र, आंध्र प्रदेश, कर्नाटक, तमिलनाडु में। क्षेत्र ग्यारह पूर्वी तटीय मैदान और पहाड़ी क्षेत्र, उड़ीसा, आंध्र प्रदेश, तमिलनाडु और पांडिचेरी में। बारहवां क्षेत्र पश्चिम तटीय मैदान और घाट क्षेत्र, तमिलनाडु, केरल, गोवा, कर्नाटक, महाराष्ट्र में। तेरह क्षेत्र गुजरात के मैदानी और पहाड़ी क्षेत्र गुजरात में। चौथा पश्चिमी शुष्क क्षेत्र राजस्थान में। क्षेत्र पंद्रह द्वीप क्षेत्र अंडमान निकोबार और लक्षद्वीप में। ठीक है, तो इस तरीके से पंद्रह भागों में बांटा गया। फिफ्टी नाइन का हमारा बी सही है, केवल दूसरा सही है। सिक्सटी देखते हैं, निम्नलिखित में से कौन से अलौह धात्विक खनिज है? एक तांबा, दूसरा बॉक्साइट, तीसरा अभ्रक, चौथा कोबाल्ट, पांचवा सीसा। तो सही उत्तर बताना है। ए केवल एक दो चार, बी केवल तीन चार पाँच, सी एक दो पाँच, डी एक दो तीन चार पाँच। सिक्सटी का हमारा ए सही है। एक खनिज निश्चित रासायनिक और भौतिक गुणधर्मों, विशिष्टताओं के साथ विशिष्टताओं के साथ कार्बनिक या अकार्बनिक उत्पत्ति का एक प्राकृतिक पदार्थ है। ठीक है, भारत अपनी विविधतापूर्ण भूगर्भिक संरचना के कारण विभिन्न प्रकार के खनिज संसाधन से संपन्न है संपन्न है। भारत में बहुत सारे खनिज संसाधन होते हैं। भारी मात्रा में बहुमूल्य खनिज पूर्व पुराजीवी काल या प्री पैलाइजोइक एज में उद्भवित है। ठीक है, उद्भवित है।
और मुख्यतः प्रायद्वीपीय भारत के अग्नेय और कायंत्रीय चट्टानों से संबंध है। मतलब जो प्रायद्वीपीय भारत है वहाँ पर जो वी शेप का हमारा है उसमें ये सब मिलती हैं। उत्तर भारत के विशाल जलोढ़ मैदानी भूभाग आर्थिक उपयोग से खनिजों से विहीन है। मतलब जो जलोढ़ मैदान है वहाँ नहीं मिलते हैं खनिज। धातु के स्रोत धात्विक खनिज है, ठीक है। जो धातु के स्रोत होंगे वो धात्विक खनिज, लौह, अयस्क, तांबा, सोना आदि से धातु उपलब्ध होते हैं और इन्हें धात्विक खनिज श्रेणी में रखा जाता है। धात्विक खनिजों में आगे लौह, अलौह धातु खनिजों में विभाजित किया जाता है। तो खनिजों को भी जो है आगे लौह अलौह में बांटा जाता है। लौह जैसा कि आप जानते हैं लोहा है, वे सभी प्रकार के खनिज जिनमें लौह समाहित होता है, जैसे कि लौह अयस्क, वे लौह धात्विक होते हैं। जिनमें लोहे का अंश होगा वे लौह मतलब वे सभी खनिज जिनमें लौह अंश होता है, ठीक है, वह कहलाते हैं लौह धातु। जैसे कि लौह अयस्क वे लौह धात्विक होते हैं। और जिनमें लौह अंश नहीं होता, लोहे का अंश नहीं होता, वह अलौह धात्विक खनिज में आते हैं, जैसे तांबा हो गया, बॉक्साइट आदि। अलौह धातु उद्योग कई उप क्षेत्रों में गठन का गठन करता है। तो इसमें देखिए आधार और हीन धातुएं, एल्यूमिनियम, तांबा, जस्ता, सीसा, निकल, टिन आ जाती है। कीमती धातुएं चांदी, सोना, पैलेडियम, प्लेटिनम समूह की अन्य धातुएं। अलौह धातु के बारे में बता रहे हैं। दुर्दम्य धातुओं सहित गौण धातुएं जैसे tungsten, molybdenum, titanium, niobium, chromium और, ठीक है। विशेष धातुएं जैसे कोबाल्ट, जर्मेनियम, इन, इंडियम, टेल्यूरियम, एंटीमनी और गैलियम इसमें आती हैं। अधात्विक खनिज या तो कार्बनिक उत्पत्ति के होते हैं जैसे कि जीवाश्म ईंधन, जिन्हें खनिज ईंधन के नाम से जाना जाता है, या वह पृथ्वी में दबे प्राणी या पादप जीवों से प्राप्त होते हैं जैसे कि कोयला और पेट्रोलियम। अधात्विक खनिज जिसमें मतलब धातु नहीं होता, जो कार्बनिक उत्पत्ति के, के होते हैं, ठीक है, जैसे जीवाश्म ईंधन होता है, जो मतलब जैसे जो पेड़ और जानवर होते हैं जब वो ज़मीन में बहुत टाइम तक दबे रहते हैं तो वो बन जाते हैं, ठीक है, फिर जीवाश्म ईंधन जैसे कोयला और पेट्रोलियम। एक अन्य प्रकार के अधात्विक खनिज कार्बनिक उत्पत्ति के होते हैं जैसे अभ्रक, चूना पत्थर, ग्रेफाइट। एक अनाद अधात्विक खनिज होते हैं जो कार्बन अकार्बनिक उत्पत्ति के होते हैं जैसे अभ्रक, चूना पत्थर, ग्रेफाइट, ठीक है। इसलिए विकल्प ए सही है। खनिजों की कुछ निश्चित विशेषताएं होती है, एक क्षेत्र में असमान रूप से वितरित होते हैं, अलग अलग बटे होते हैं। खनिजों की गुणवत्ता और मात्रा के बीच प्रतिलोमी संबंध पाया जाता है, अर्थात अधिक गुणवत्ता वाले खनिज कम गुणवत्ता वाले खनिजों की तुलना में कम मात्रा में पाए जाते हैं। देखिए गुण कम मिलते हैं ना, इसलिए तो अधिक गुणवत्ता वाले खनिज कम पाए जाते हैं। तीसरी प्रमुख विशेषता यह है कि सभी खनिज समय के साथ समाप्त हो जाते हैं। भूगर्भिक दृष्टि से इन्हें बनने में लंबा समय लगता है और आवश्यकता के समय इनका तुरंत पुनर्भरण नहीं किया जा सकता, ठीक है। ये एक टाइम पे ख़त्म हो जाएंगे क्योंकि इन्हें बनने में बहुत समय लगता है। खनिज देखिए बांटा गया है धात्विक, अधात्विक। धात्विक में आ गया लौह, लोहा, मैग्नीज, अलौह में आ गया तांबा, बॉक्साइड आदि। अधात्विक खनिज में आ गया ईंधन, खनिज कोयला, पेट्रोलियम ईंधन खनिज जैसे कोयला, पेट्रोलियम, प्राकृतिक गैस इत्यादि। ठीक है, अन्य अधात्विक खनिज उदाहरण माइका, चूना, प्रस्तर, ग्रेफाइट इत्यादि। सिक्सटी का हमारा ए सही है, एक दो चार तांबा बॉक्साइट और कोबाल्ट इसमें आएगा। ठीक है तो यहाँ पर हमारे ट्वेंटी क्वेश्चंस हो जाते हैं। आप इनको ज़रूर अपना देखें आपके कितने सही हुए, कितने नहीं हुए। और स्ट्रेस फ्री होके पढ़ाई करिए, क्योंकि आप स्ट्रेस फ्री होके पढ़ाई करेंगे तो ज़्यादा अच्छे से पढ़ पाएंगे, ज़्यादा से ज़्यादा रिवीजन करिए, ठीक है, और अच्छे से पढ़िए। Thank you, bye.